सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिका बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज का ये जो वीडियो है वो आप लोगों को ई सी सी ई कोर्स की शुरुआत करने के लिए ये जो लेटर है वो जारी किया गया है। जैसे कि आप लोगों ने bbose के तहत अपना जो नामांकन है ई सी सी ई कोर्स में डिप्लोमा एवं certificate course के लिए कराया होगा, तो उसका जो क्लास है वो कब से शुरू कर दिया जाएगा, इसका डेट भी जारी कर दिया गया है, इसका स्थान, इसका टाइमिंग सब कुछ यहाँ पे बताया गया है किस प्रकार से आपका जो ई सी सी कोर्स है वो कराया जाएगा। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए, प्लीज़ वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। जैसा कि आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, बिहार मुक्त विद्यालय शिक्षा एवं परीक्षा बोर्ड शिक्षा विभाग की तरफ से इस लेटर को जारी किया गया है। ये जो कार्यक्रम है bbose के तहत कराया जा रहा है। इस लेटर को जारी करने वाले हैं सतीश चंद्र झा, विशेष सचिव शिक्षा विभाग सह मुख्य कार्यकारी पदाधिकारी। और ये लेटर जारी किया किनको किया गया है तो देख सकते हैं यहाँ पे निदेशक समेकित बाल विकास परियोजना निदेशालय समाज कल्याण विभाग बिहार पटना, यानी ये जो लेटर है वो icds विभाग को जारी किया गया है। आइए नीचे देखते हैं कि इस लेटर में क्या महत्वपूर्ण बातें लिखी गई है। जैसे कि यहाँ पे विषय में आप लोग देख पाएंगे कि बिहार मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड पटना द्वारा संचालित सुनंदनी कार्यक्रम के तहत 23 एवं 24 नवंबर 2022 बुधवार एवं गुरुवार को पठन पाठन के संबंध में, यानी कि आप लोगों ने जो डिप्लोमा कोर्स एवं certificate course के लिए नामांकन कराया था उसका जो पठन पाठन है यानी कि उसका जो क्लास है वो 23 एवं 24 नवंबर को कराया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये लेटर जारी किया गया है आप लोगों को ईसीसी कोर्स से संबंधित। तो यहाँ पे नीचे आएंगे, इस लेटर से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बातें लिखी गई है। अगर वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। आप लोग लाइक करते हैं हमें अच्छा लगता है और हम आपके लिए इस प्रकार से वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। और जो भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बहन अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है वो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर घंटी का नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिएगा। यहाँ पे लिखा गया है, महाशय उपरोक्त विषय के संबंध में कहना है कि सुनंदनी कार्यक्रम के तहत नामांकित शिक्षार्थियों का पठन पाठन प्रारंभ है। नामांकित शिक्षार्थियों को अध्ययन सामग्री पूर्व में ही बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के माध्यम से उपलब्ध करा दी गई है। अध्ययन सामग्री जैसे कि आप लोगों को ecce course के लिए जितने भी किताबें हैं उसको आप लोगों को उपलब्ध करा दी गई है। आपके द्वारा सुनंदनी कार्यक्रम के संचालन हेतु बाल विकास परियोजना कार्यालय को अध्ययन केंद्र के रूप में चिन्हित किया गया है, यानी कि जो आपका सीडीपीओ कार्यालय है उसी को अध्ययन केंद्र के रूप में चुना गया है, यानी कि आपका जो क्लास है वहीं पे कराया जाएगा। तथा बाल विकास सेवा परियोजना पदाधिकारी को नोडल पदाधिकारी नामित किया गया है।
ठीक है, यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। सुनंदनी कार्यक्रम के तहत नामांकित शिक्षार्थियों को अध्ययन सामग्री उपलब्ध होने के उपरांत उनका उन्मुखीकरण दिनांक तेईस ग्यारह दो हज़ार बाईस से चौबीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक बोर्ड कार्यालय के द्वारा किया गया है। यानी कि आपका जो आ, क्लास है वो तेईस एवं चौबीस तारीख को बोर्ड कार्यालय के द्वारा किया जाएगा। उन्मुखीकरण के दौरान यह बताया गया था कि यदि शिक्षार्थियों को अध्ययन के दौरान कठिनाई उत्पन्न होगी तो उन्हें व्यक्तिगत संपर्क कार्यक्रम पीसीपी के माध्यम से विषय विशेषज्ञों के द्वारा पाठ्यक्रम से संबंधित आवश्यक अधिगमन के लिए सलाह एवं परामर्श प्रदान की जाएगी। और नीचे देखिए यहाँ पे लिखा गया है, इसके लिए पायलट प्रोजेक्ट के रूप में 11 जिलों के 12 अनुमंडल के 12 प्रखंडों में जिला साधन सेवियों को चयन कर प्रशिक्षित कर लिया गया है। प्रशिक्षकों की सूची जिलावार अनुमंडल मुख्यालय के प्रखंडों के साथ संबद्ध करते हुए व्यक्तिगत संपर्क पीसीपी आयोजित करने हेतु निम्न प्रकार कार्यक्रम निर्धारित किया जाता है, जहां अनुमंडल के सभी प्रखंडों के शिक्षार्थी यानी सेविका सहायिका भाग लेंगे। ठीक है, और ये जो कार्यक्रम है वो आप लोग देख सकते हैं कि कितने बजे से शुरू होगा। समय प्रत्येक तिथि को 10 बजे पूर्वाह्न से 3 बजे अपराह्न तक व्यक्तिगत संपर्क पीसीपी कार्यक्रम आयोजित की जाएगी। नीचे आएंगे, नीचे यहाँ पे पूरा लिस्ट दिया गया है कौन सा कार्यक्रम जो है कितने तारीख को कराया जाएगा, डिप्लोमा कोर्स कितने तारीख को कराया जाएगा, certificate course कितने तारीख को कराया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इसका लिस्ट जो जारी किया गया है वो जिला का नाम यहाँ पे दिया गया है। टोटल 11 जिलों का नाम यहाँ पे शामिल किया गया है। अनुमंडल का नाम जैसे कि आरा सदर और प्रखंड का नाम आरा। और देख सकते हैं यहाँ पे पाठ्यक्रम का जो नाम है जैसे कि डिप्लोमा कोर्स एक, एक वर्षों के लिए कराया जाएगा और certificate course छः महीनों के लिए जो कराया जाएगा उसका यहाँ पे डेट दिया गया है। डिप्लोमा कोर्स यहाँ पे तेईस तारीख को कराया जाएगा और certificate course जो है वो चौबीस तारीख को कराया जाएगा। इसी प्रकार से जो ग्यारह ज़िले हैं उनका नाम यहाँ पे शामिल किया गया है। यहाँ पे जितने भी डिप्लोमा कोर्स हैं आप लोग ध्यान से सुनिएगा, यहाँ सभी ज़िलों में इसी प्रकार से दिया गया है certificate course और डिप्लोमा कोर्स के लिए। आप लोग इस लिस्ट में इस प्रकार से देख सकते हैं। जिस जिला में भी ये कार्यक्रम कराया जा रहा है वो यहाँ पे 24 तारीख को certificate course और 23 तारीख को डिप्लोमा कोर्स, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।